Thank you? You're supposed to.
Say thank you.
For what?
तो हेलो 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 एडिटर्स, तो मैं आ चुका हूँ वापस एक और तगड़ी वीडियो के साथ। और आज की इस वाले वीडियो के अंदर जैसा कि आपने स्टार्टिंग में Preview में देखा, हम उस तरीके की वीडियो एडिटिंग सीखने वाले हैं और वो भी बहुत ईजी तरीके से। और वीडियो को पूरा एंड तक वॉच कर लेना, आप लोगों को मैं Step by Step सिखाने वाला हूँ कि इसके अंदर क्या क्या हमने एनिमेशन डाले हैं, क्या क्या ट्रांजिशन डाले हैं और कैसे cc किया है, और उसके बाद हमने Quality इनहेंस कैसे किया है, Text Animation कैसे किया है, सब यहाँ पर आपको सिखाने वाला हूँ। और आप लोग बोलोगे कि भाई ये बनाने में हमको क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, तो पहला है हमारा Alight Motion, फिर उसके बाद आएगा हमारा Vmake। अगर आप लोग फ़ोन के अंदर Quality इनहेंस करने वाले हो तो, अगर आप लोगों के पास पीसी वगैरह है तो आप लोग After Effects यूज़ करना कलर ग्रेडियंट के लिए, और टोपास यूज़ करना अपने Quality इनहेंस के लिए। बाकी हमारा जो Text Animation है वो हम यू बनाने वाले हैं Alight Motion के अंदर। तो आप लोगों को end to end Alight Motion, Vmake, After Effect and Topaz की ज़रूरत पड़ेगी और बाकी प्लगइन्स की ज़रूरत पड़ेगी। तो सारा मटेरियल आप लोगों को मिल जाएगा मेरे Telegram के ऊपर। तो Telegram को एक बार जाके चेकआउट कर लेना और ज्वाइन कर लेना। बाकी वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यार वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बाजू वाले घंटे को भी दबा देना। बाकी चलो ज़्यादा आप लोग का टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के, लेट्स गो। तो यहाँ पर आप लोगों को सबसे पहले अपना Alight Motion है वो ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद प्लस वाले आइकन पर आना है, सिक्सटीन इंटू नाइन वाला रेशियो लेके यहाँ पर आपको क्रिएट प्रोजेक्ट के ऊपर टैप करना है। यहाँ पर मैंने पहले ही अपना जो प्रोजेक्ट है वो तैयार कर, करके रखा है। तो मैं जाता हूँ प्रोजेक्ट के अंदर एंड यहाँ पर ये रहा मेरा प्रोजेक्ट। तो यहाँ पर आप लोगों के सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको ऊपर की साइड अपना जो नाम वगैरह डालना है वो आप लोग डाल देना। यहाँ पर मैंने डाल दिया है पहले से ही। एंड सिंपल यहाँ पर आपको आना है बैक, यहाँ पर आपको प्लस वाले आइकन पर जाना है, मीडिया पे जाना है एंड यहाँ पर आपको ऑल पे चले जाना है। ऑल पे जाने के बाद यहाँ पर आप लोगों को अपनी जो क्लिप्स है वो क्लिप्स ऐड करनी है। तो यहाँ पर सबसे पहले आएगा हमारा डायलॉग, तो यहाँ पर मैंने डायलॉग ले लिया एंड उसके बाद आएगी हमारी क्लिप नंबर वन, क्लिप नंबर यहाँ पर आएगा हमारा क्लिप नंबर टू, ये रही क्लिप नंबर थ्री, ये रही हमारी clip number four, clip number five, clip number देखिए हमारी क्लिप नंबर, ये रही क्लिप नंबर सिक्स, ठीक है, ये रही क्लिप नंबर, ये रही clip number seven, clip number eight, clip number nine, clip number ten, eleven, twelve, उसके बाद ये और उसके बाद ये वाली चौदह, ठीक है। तो सारी क्लिप्स यहाँ पर आपको मिल जाएगी और यहाँ पर मैंने क्लिप्स के ऊपर नाम भी लिख के रखा है क्लिप नंबर चौदह करके, ठीक है। तो आपको सारी क्लिप्स ले लेनी है, आपको Telegram पर मिल जाएगी। सिंपल यहाँ पर आपको ये वाले ऑप्शन पर टैप करना है एंड यहाँ पर आपको जैसे ही आप टैप करोगे तो यहाँ पर आपकी जो सारी क्लिप्स है वो ऐड हो जाएगी। अब यहाँ पर आप लोगों को सारी क्लिप्स ऐड करने के बाद आपको क्लिप्स को सेट करना पड़ेगा। तो वो क्लिप हम कैसे सेट करेंगे वो मैं यहाँ पे आपको बोलता हूँ। तो आप अपनी लैंग्वेज में बीट मार्क जो बोलते हो, यहाँ पर मैं आप लोगों को वही बताने वाला हूँ कि आपको कौन सी क्लिप कितने सेकंड रखनी है। तो देखो सबसे पहली आएगी हमारी डायलॉग वाली क्लिप। तो डायलॉग वाली क्लिप यहाँ पर हमारी रहेगी चार चार सेकेंड और चालीस के आसपास, ठीक है। रुक जाओ, हम यहाँ पे रखेंगे इसको इतना, ठीक है। यहाँ पर आप लोगों को स्क्रीन पे शो हो जाएगा कि आपको कहाँ कहाँ बीट मार्क वगैरह लगाना है। देखो यहाँ पर आप लोग अगर मेरे पुराने सब्सक्राइबर हो तो आपने मेरी पहली मतलब आगे की जो वीडियो है वो देखी है, तो आप लोगों को पता होगा कि मेरे Alight Motion में ना ग्लिच चल रहा है कि मैं जो बीट मार्क लगाता हूँ ना, मान के चलो मैंने दो तीन बीट मार्क लगा दिए टाइमलाइन के ऊपर, उसके बाद मैं कुछ काम कर रहा हूँ अपने टाइमलाइन के ऊपर, तो मैं ऑटोमेटिकली अपने बीट मार्क के ऊपर वापस आ जाता हूँ। तो इसलिए मैं यहाँ पे बीट मार्क यहाँ पे लगाने नहीं वाला हूँ। आप लोग अपने वीडियो के ऊपर बीट मार्क लगा सकते हो। देखो यहाँ पर मैं आप लोगों को ना बीट मार्क लगा देता हूँ, फिर मैं निकाल देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा आएगा बीट मार्क, यहाँ पे पहला बीट मार्क आएगा हमारा यहाँ पे, एंड जो बाकी की क्लिप है उसको कट कर देना है। उसके बाद जो आगे की क्लिप है उसको यहाँ पर आपको अपने बीट मार्क के ऊपर ला के सेट करनी है। जो पहली क्लिप आएगी हमारी वो आएगी हमारी पाँच छत्तीस के ऊपर एंड होगी, ठीक है। तो हम यहाँ पर आ जाएंगे कुछ इस तरीके से, यहाँ पर इसको कट कर देंगे, यहाँ पर हमारा दूसरा बीट मार्क आ जाएगा। एंड उसके बाद हमारी जो क्लिप नंबर टू है उसको आगे खींच लेना है। एंड खींचने के बाद यहाँ पर हमको आगे जाना है, यहाँ पर हमको जाना है तीन मतलब छः तीस के ऊपर। एंड यहाँ पर आपको बाकी की जो क्लिप है उसको कट कर देना है, यहाँ पर आपको बीट मार्क सेट कर देना है। एंड हमारी जो आगे की क्लिप है वो यहाँ पर आपको आगे खींच लेनी है। खींचने के बाद यहाँ पर आपको सात बीस के ऊपर आ जाना है एंड यहाँ पर आपको कट कर देना है। यहाँ पर आपको फिर से एक बार अपना बीट मार्क लगा देना है। ये बीट मार्क आप लोगों को इसलिए लगाना है क्योंकि आपको समझ आए कि कौन सी क्लिप कितने सेकंड की है। यहाँ पर मैं अभी बीट मार्क निकाल दूंगा, बस आप लोगों के लिए मैं लगा रहा हूँ। देखो यहाँ पे आ गई हमारी, उसके बाद जो हमारी आगे की क्लिप है वो आपको आगे खींच लेनी है कुछ इस तरीके से। एंड उसके बाद हमारा जो दूसरा बीट मार्क आएगा, मतलब दूसरा मतलब आगे का, ठीक है, मेरा जो कहने का मतलब होता है कि आगे का बीट मार्क। उसके बाद हमारे को आना है आठ बारह के ऊपर यहाँ पर आपको कट कर देना, की मार्क लगाना है, आगे की जो क्लिप है वो आगे ला देनी है कुछ इस तरीके से। एंड उसके बाद यहाँ पर आपको आना है नौ आठ के ऊपर, यहाँ पर आपको कट कर देना है। सिंपल आपको आगे की जो क्लिप है वो यहाँ पर आपको आगे ला देनी है। देखो यहाँ पर आपको आना है सिंपल दस के ऊपर एंड यहाँ पर आपको इसको कट कर देना है, बीट मार्क ऐड कर देना है। एंड यहाँ पर आपको जो नेक्स्ट क्लिप होगी वो यहाँ पे ला देनी है। एंड उसके बाद आपको दस पचास के ऊपर आना है। एंड यहाँ पर आपको दस पचास के ऊपर एग्जैक्ट आना है, ठीक है। आगे पीछे एक आध फ्रेम होता है तो आप वो सेट कर देना, क्योंकि फिर आगे आपको दिक्कत हो हो सकती है, ठीक है। तो यहाँ पर हम आ गए। उसके बाद हमारी जो आगे की क्लिप है वो आगे खींच ली हमने। उसके बाद आना है हमको ग्यारह यहाँ पे एंड यहाँ पर आपको कट कर देना है। एंड सिंपल जो नेक्स्ट क्लिप है उसको भी हमको आगे खींचना है। अब ये जो क्लिप है हमारी, ये जो क्लिप है हमारी clip number eight, clip number eight जो है उसको हमको आगे खींचना है। तो वो मैं आपको आगे बताता हूँ कि इसको आगे क्यों खींचना है और आपको कहाँ से रखना है, इसको यहाँ से आपको रख लेना है। वो मैं आपको आगे बता दूंगा कि क्योंकि इसके अंदर हमको ऐड करना है अपना आ, क्या कहते हैं, इंक इफेक्ट ऐड करना है, ठीक है। इंक ओवरले ऐड करना है तो हम इसको कहाँ से कहाँ ऐड करेंगे, तो ये क्लिप नंबर एट जो है ना वो हम यहाँ से ऐड करेंगे। तो थोड़ा सा मैं आपको आगे बताता हूँ, इसको यहाँ तक रहने देते हैं, ठीक है। बट इसको ना इसके ऊपर रख देते हैं, क्योंकि हमारा जो आगे का जो काम होगा ना वो फिर ख़राब हो जाएगा। तो हमारा जो नेक्स्ट बीट मार्क आएगा ना तो यहाँ पर यहाँ से आएगा हमारा ग्यारह यहाँ से, ठीक है। उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट क्लिप होगी वो यहाँ से होगी। आ, थोड़ा सा इसको कट करना पड़ेगा, रुक जाओ, बारह बयालीस एंड इसको कट करके ये जो क्लिप है इसको निकाल के यहाँ पे हमको बीट मार्क लगाना है। एंड उसके बाद अरे उसके बाद जो हमारी नेक्स्ट क्लिप होगी उसको आगे ला देना है। एंड उसके बाद हमको तेरह छत्तीस के ऊपर आ जाना है एंड इसको भी कट कर देना है। एंड यहाँ पर हमारा बीट मार्क आएगा। एंड उसके बाद हमारी जो नेक्स्ट क्लिप होगी उसको आगे खींचना है। एंड उसके बाद चौदह बत्तीस के ऊपर आ जाना है। एंड यहाँ पर आपको बाकी की क्लिप है उसको कट करना है, कट करना है, की मार्क ऐड करना है, बीट मार्क ऐड करना है। एंड उसके बाद जो हमारी नेक्स्ट क्लिप होगी वो आगे खींच लेनी है। एंड उसके बाद पंद्रह बाईस के ऊपर आ जाना है, कट करना है। एंड उसके बाद हमको जो नेक्स्ट क्लिप होगी वो आगे खींचनी है। एंड उसके बाद जो आएगी हमारी सोलह अठारह के ऊपर आपको इसको कट करना है। एंड जो हमारी जो लास्ट क्लिप होगी उसको भी आगे खींचना है। एंड उसके बाद जो हमारी जो लास्ट क्लिप होगी उसको हमको अठारह सत्ताईस के ऊपर आने के बाद देखो ये थोड़ी सी छोटी हो गई है तो कोई दिक्कत नहीं है। आ, आप इसको ना स्लो मोशन वगैरह अगर आप लोग कर सके तो कर देना। बाकी ना इसको कितना करना पता है, ऐसे खींच लेना है सत्ताईस सेकेंड तक। देखो कुछ इस तरीके से, देखो ये हो गई हमारी सत्ताईस, ये छब्बीस हुई ना, तो इसको एक और फ्रेम खींचते हैं हम लोग इस तरीके से। रुक जाओ, देखो ये हमारी हो गई सत्ताईस की, देखो हो गई। पहले कितनी थी, चौबीस की थी, हमने सत्ताईस की कर दी। थोड़ा सा इसको खींचना है, वो ऑटोमेटिकली सेट हो जाएगा, ठीक है। और हमको लास्ट में भी एक आपको बीट मार्क लगाना है तो आप लोग लगा सकते हो। अब हम बात करें कि बीट मार्क की, तो कुछ इस तरीके से हमारा बीट मार्क शो हो जाएगा। बट हमको क्या करना है, मतलब कि अगर आप लोग इतना मतलब Alight Motion वगैरह यूज़ करते हो, आपको इस, इतनी बीट मार्क की ज़रूरत नहीं है। तो मैं क्या करता हूँ, और वैसे में मेरे को पता है कि कहाँ कहाँ बीट मार्क है, तो मैं इसको ना सारा रिमूव कर देता हूँ, क्योंकि मेरे Alight Motion में ना बहुत लैग चल रहा है। और ये वाला Alight Motion, हाँ आप में से बहुत सारे लोग बोलते हैं भाई ये वाला Alight Motion निकाल के नया वाला Alight Motion ले लो भाई, साढ़े तीन सौ चार सौ प्रोजेक्ट पड़े इसके अंदर, हम ऐसे नहीं कर सकते, ठीक है। और रही बात ये वाली आ, क्लिप की, तो यहाँ पर मैं आपको बोलता हूँ, ठीक। तो आप लोगों को सिंपल क्या करना है, देखो यहाँ पर आप लोगों को ज़्यादा कंफ्यूज नहीं होना है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, देखो ये वाली जो क्लिप है ना, आपकी जो क्लिप नंबर एट है, उसको आपको अपनी जो है पोजीशन पे रख लेना है, ठीक है। यहाँ पे दस पचास की पोजीशन पे आपको रख लेना है। उसके बाद जहाँ पर आपकी जो ख़त्म होती है वहाँ तक आपकी आ जाएगी। अगर आप लोगों को थोड़ा सा आगे पीछे अगर हो रहा है तो आपको कर लेना है। यहाँ पर मैं इसको थोड़ा सा आगे ले लेता हूँ एंड उसके बाद देखो ये हमारी परफेक्ट लग रही है। तो अब हमको क्या करना है, ये जो क्लिप नंबर सेवन जो है, ठीक है, ये वाली आप लोग देख लो, क्लिप नंबर सेवन जो है उसको हमको ना यहाँ तक स्ट्रेच कर लेना है। देखो देखो यहाँ तक हमको इसको स्ट्रेच कर लेना है कुछ इस तरीके से। तो इससे होगा क्या कि आप लोगों को ना थोड़ा सा आ, मतलब कंफ्यूजन नहीं होगा। देखो हमने इसके ऊपर रख ली कुछ इस तरीके से, समझ रहे हो। देखो ये आएगी हमारी यहाँ तक और उसके बाद हमारी ये वाली क्लिप आ जाएगी। वो मैं आपको आगे बताता हूँ कि इसके अंदर हमको कैसे करना है, बट आप लोगों को कुछ इस तरीके से क्लिप को ऐड कर देना है। देखो क्लिप नंबर ये रही क्लिप नंबर सेवन, आप लोग देख सकते हो ऊपर, एंड इसके बाद आएगी हमारी क्लिप नंबर एट, इसके ऊपर क्लिप नंबर सेवन के ऊपर आएगी क्लिप नंबर एट, एंड उसके बाद आएगी हमारी clip number nine, clip number ten, उसके बाद इलेवन ट्वेल्व, उसके बाद जो हमने मैंने आपको जो अभी टाइमलाइन दी उस हिसाब से आपको सेट कर देना है कुछ इस तरीके से सत्ताईस सेकेंड तक। तो होप करता हूँ कि आप लोगों को क्लिप सेट करने में कोई कंफ्यूजन नहीं रहा होगा। अगर कोई कंफ्यूजन है तो वीडियो मेरी थोड़ी सी पीछे जाके एक बार फिर से देख लो, आप लोग समझ जाओगे। तो ये तो रही हमारी क्लिप सेट करने के बाद, टाइमलाइन सेट करने के बाद। इसके अंदर हम लोग ट्रांजिशन ऐड करने वाले अब। तो सबसे पहले आपको आ जाना है डायलॉग के ऊपर। तो डायलॉग के ऊपर आने के बाद यहाँ पर आपको सबसे पहले आ जाना है आ, अपने इफेक्ट के अंदर, ऐड इफेक्ट के अंदर, एंड यहाँ पर आपको सर्च पे जाना है, यहाँ पर आपको लिखना है टेल्स। देखो टेल्स, टेल्स आप जो भी बोलते हो वो आपको ऐड कर देना है। इसको ऐड करने के बाद यहाँ पर आपको ना इसका मिरर जो है उसको ऑन कर लेना है, ठीक है। मिरर ऑन करने के बाद बैक आना है, ऐड इफेक्ट के अंदर जाना है, सर्च पे जाना है, यहाँ पर आपको लिखना है ऑक्सीलेट। आप ओ एस लिखोगे तो यहाँ पर आपके सामने आ जाएगा। सिंपल इसको ऐड करना है। ऐड करने के बाद यहाँ पर आपको इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको सबसे पहले मिलेगा एंगल, तो एंगल को यहाँ पर आपको 90 कर लेना है कुछ इस तरीके से। फ्रीक्वेंसी जो है, फ्रीक्वेंसी को यहाँ पर आपको 0.80 कर लेना है। उसके बाद जो मैग्नीट्यूड है, मैग्नीट्यूड को यहाँ पर आपको 15 कर लेना है। सिंपल इतना करने के बाद यहाँ पर आपको आ जाना है बैक, ऐड इफेक्ट के अंदर जाना है, सर्च पे जाना है, यहाँ पर आपको लिखना है स्विंग, ठीक है। अरे ये वाला स्विंग नहीं, दूसरा वाला स्टैंडर्ड वाला लेना था। स्विंग लिया, स्टैंडर्ड सेटिंग वाला ही आपको लेना है, आप लोग याद रखना स्टैंडर्ड सेटिंग वाला ही इफेक्ट चाहिए हमको। ले लिया एंड उसके बाद यहाँ पर आपको जो इसकी फ्रीक्वेंसी जो है, फ्रीक्वेंसी को घटा देना है, यहाँ पर आपको वन पॉइंट डबल ज़ीरो कर लेना है कुछ इस तरीके से। उसके बाद जो एंगल वन होगा, एंगल वन को यहाँ पर आपको ना माइनस वन कर लेना है कुछ इस तरीके से। जो एंगल टू होगा, एंगल टू को यहाँ पर आपको प्लस के अंदर कर लेना है वन कुछ इस तरीके से। एंड जो आ, बाकी की चीज़ होगी उसको आपको कुछ भी नहीं करना, बैक आना है। यहाँ पर आपको आना है ऐड इफेक्ट के अंदर, सर्च के अंदर, यहाँ पर आपको लिखना है पल्स, पल्स साइज आपको लिखना है। आप पी यू लिखोगे तो यहाँ पे आपके सामने आ जाएगा। इसको भी स्टैंडर्ड सेटिंग वाला ही लेना है। स्टैंडर्ड सेटिंग लेने के बाद इसको ओपन करना है। फ्रीक्वेंसी को यहाँ पर आपको कर लेना है ज़ीरो। ज़ीरो करने के बाद यहाँ पर आपको आना है ग्रो के अंदर। ग्रो के अंदर आने के बाद यहाँ पर आप लोगों को ना एक की देनी है। आपको वो की कहाँ देनी है, यहाँ पर आपको आ जाना है एंडिंग में, चार पच्चीस के ऊपर आपको आना है एंड यहाँ पर आपको एक की देनी है। की देने के बाद यहाँ पर आपको इसको आ, कुछ भी नहीं करना है। यहाँ पर आपको आना है एंडिंग में। एंडिंग में यहाँ पर आपको की देनी है, इसको यहाँ पर आपको करना है वन पॉइंट सिक्सटी एट कुछ इस तरीके से। सिक्सटी एट किया, थोड़ा सा जूम कर लेना है आपको, दोनों की फ्रेम के बीच में आना है। यहाँ पर आपको अपना पहला कर्व जो है आपको ऐड करना है। तो यहाँ पर आपको जाना है कर्व के अंदर एंड कर्व को कुछ इस तरीके से सेट कर देना है। देख लो आप, मैं यहाँ पर आपको बार बार सिखाने वाला हूँ, तो कुछ इस तरीके से आपको कर लेना है कर्व को। एंड सिंपल आपको आ जाना है बैक। बैक आने के बाद यहाँ पर आपको थ्री डॉट मिलेगा, इसको डुप्लीकेट कर लेना है। डुप्लीकेट करने के बाद अब आपको इसको ऐसा कैसा छोड़ देना, ज़्यादा कुछ छेड़ना है नहीं। अब आपको आना है एड इफेक्ट के अंदर, सर्च पे जाना है, यहाँ पर आपको लिखना है मोशन, मोशन ब्लर, सिंपल इसको ऐड कर देना है। ऐड इफेक्ट के अंदर जाना है, यहाँ पर आपको सबसे पहले जाना है सर्च के अंदर, यहाँ पर आपको लिखना है एक्सपोजर, यहाँ पर आपके सामने ये आ जाएगा। सिंपल इसको स्टैंडर्ड सेटिंग वाला ऐड कर देना है। अब ऐड करने के बाद यहाँ पर आप लोगों को सबसे पहले आ जाना है अपने चार पच्चीस के ऊपर, जहाँ पे आपने अभी क्लिप की लगाई वहाँ पे आपको आना है, आपको एक्सपोजर को ओपन करना है। सबसे पहले यहाँ पर आपको की लगानी है एंड इसको रखना है ज़ीरो, जो कि ज़ीरो ही होगा। आपको आना है एंडिंग के अंदर, एंडिंग के अंदर आना है, यहाँ पर आपको फिर से की लगानी है। की लगाने के बाद यहाँ पर आपको इसको माइनस में ज़ीरो पॉइंट सिक्सटी थ्री कर लेना है, कुछ इस तरीके से। सिंपल आपको आ जाना है बैक। बैक आने के बाद आप लोग देख सकते हो कि हमारा जो डायलॉग है, डायलॉग के अंदर हमारा ट्रांजिशन है वो लग गया है। आप लोगों को मैं लास्ट में इसका Preview दिखाऊंगा, तो थोड़ा सा वेट कर लो। अब हम आते हैं हमारी क्लिप नंबर वन के ऊपर, जो कि ये रही। क्लिप नंबर वन के ऊपर आना है, इफेक्ट के अंदर आना है, ऐड इफेक्ट के अंदर आना है। यहाँ पर आपको रिसेंट में मिल जाएगा टेल्स इफेक्ट। सिंपल इसको ऐड करने के बाद इसका मिरर ऑन कर लेना है, बैक आना है, ऐड इफेक्ट के अंदर आना है। यहाँ पर आपको रिसेंट में मिल जाएगा हमारा पल्स साइज, तो इसको भी ऐड कर देना। इसको ऐड करने के बाद यहाँ पर आप लोगों को सबसे पहले इसकी जो फ्रीक्वेंसी है इसको ज़ीरो कर लेना है, इसको थोड़ा सा जूम कर लेना है। यहाँ पर आपको आना है थर्ड वाले ऑप्शन के ऊपर। यहाँ पर आपको आने के बाद यहाँ पर आपको स्टार्टिंग में एक की देनी है। की देने के बाद इसको आपको करना है 1.82 एंड उसके बाद आपको सेंटर में एक की देनी है जो कि आएगी हमारी पाँच सात के ऊपर। एंड यहाँ पर आपको ना उसको फिर से कर लेना कितना 1.10, 1.10 करना है। आपको एंडिंग में आना है। एंडिंग में आने के बाद यहाँ पर आपको इसको करना है 1.83, मतलब 83 या 82 आप अपने हिसाब से देख लेना, 83 रखना। एंड उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को इसके अंदर आपको ग्राफ ऐड करना है। तो यहाँ पर आपको आना है स्टार्टिंग की दो क्लिप के अंदर ग्राफ में जाना है। यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके से जो ग्राफ है वो आपको ऐड कर देना है। और उसके बाद अब आपको आना है अपने दूसरे एंड तीसरी की फ्रेम के बीच में एंड यहाँ पर आपको इसका जो ग्राफ है उसको कुछ इस तरीके से आपको सेट कर देना है।
अरे भाई क्या कर रहे हो ग्राफ भाई, कुछ इस तरीके से आपको इसको भी सेट कर देना है। इसको सेट करने के बाद यहाँ पर हमारा ये जो है हमारा क्लिप नंबर टू जो है वो यहाँ पे, मतलब क्लिप नंबर वन जो है यहाँ पे हमारा कंप्लीट हो रहा है। देखो कंप्लीट हो गया। उसके बाद अब आपको एक लास्ट वाला जो इफेक्ट है वो डालना है, जो कि होगा हमारा मोशन ब्लर। तो इफेक्ट के अंदर आना है, ऐड इफेक्ट के अंदर आना है। यहाँ पर आपको आ, इसको मोशन ब्लर यहाँ पर आपको मिल जाएगा रिसेंट में, इसको ऐड कर देना है। अब इसको ऐड करने के बाद यहाँ पर आपने जो पल्स साइज को ऐड किया था उसको आपको एक बार फिर से ओपन करना है, थ्री डॉट पे जाना है। यहाँ पर आपको ये जो है अपना डुप्लीकेट कर लेना है। डुप्लीकेट इसलिए करना है क्योंकि जो फिर आपको आगे मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। ये कर लेना है। क्लिप नंबर वन आपको टेल्स डाल दिया, आपने पल्स डाल दिया, ये रुक जाओ, ये ना मैं देखता हूँ, पल्स डाल दिया, उसके बाद मोशन ब्लर आ गया, ठीक है। और हमारा एक जो लास्ट आएगा वो आएगा हमारा एक्सपोजर, ठीक है। तो ऐड इफेक्ट के अंदर जाना है, यहाँ पर आपको रिसेंट में मिल जाएगा एक्सपोजर, इसको ऐड कर देना है क्लिप नंबर वन के अंदर। मैं बार बार बोल रहा हूँ क्योंकि आपको कंफ्यूजन हो जाएगा। तो क्लिप नंबर वन के अंदर हमारा जो लास्ट है जो वो आएगा हमारा एक्सपोजर। एक्सपोजर को ओपन करना है। एक्सपोजर ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको तीन जो है वो आपको ऐड करनी है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों को सबसे पहले आ जाना है अपने स्टार्टिंग के अंदर। स्टार्टिंग के अंदर आने के बाद यहाँ पर आपको ना की देनी है। की देने के बाद इसको कर लेना है ज़ीरो पॉइंट नाइन्टी नाइन कुछ इस तरीके से। एंड यहाँ पर आपको सेंटर में आना है पाँच सात के ऊपर की देनी है। एंड की देने के बाद इसको कर लेना है ज़ीरो पॉइंट पंद्रह। एंड आपको एंडिंग में आना है। एंडिंग में आने के बाद आपको एक की ऐड करनी है। एंड यहाँ पर आपको कर लेना है ज़ीरो पॉइंट फोर्टी सिक्स कुछ इस तरीके से। यहाँ पर आपको अपने जो पहले और दूसरी की फ्रेम ऐड की ना, वहाँ पे आपको सेंटर में आना है, कर्व में जाना है। यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके का जो कर्व है वो यहाँ पर आपको ऐड करना है, यहाँ पे आपको ऐड करना है, ठीक है। यहाँ पर आपको दूसरे एंड तीसरी के अंदर आपको जाना है। यहाँ पर आपको इस तरीके से कर्व जो है वो सेट करना है कुछ इस तरीके का। देखो इस तरीके का कर्व आपको सेट कर लेना है। यहाँ पर आपको जाना है बैक एंड एक और बार बैक जाने के बाद यहाँ पर आप लोगों का जो पहला क्लिप है वो यहाँ पे रेडी हो गया है। देखो कुछ इस तरीके से, ठीक है। अब हम बात करते हैं हमारे क्लिप नंबर टू की। तो क्लिप नंबर टू पे आपको आना है। क्लिप नंबर टू के ऊपर आने के बाद सिंपल आपको इफेक्ट के अंदर जाना है, ऐड इफेक्ट के अंदर जाना है। सिंपल यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है टेल्स, इसको ऐड करना है। इसका जो मिरर है इसको ऑन कर लेना है, बैक आना है। बैक आने के बाद यहाँ पर आप लोगों को अपनी क्लिप नंबर वन के ऊपर आना है।
इफेक्ट के ऊपर आना है, एक्सपोजर के ऊपर जाना है, थ्री डॉट पे जाना है, यहाँ पर आपको कॉपी इफेक्ट कर लेना है। सिंपल बैक आना है, क्लिप नंबर टू के ऊपर जाना है, इफेक्ट के अंदर जाना है, थ्री डॉट पे जाना है, इसका जो यहाँ पे आपको मिलेगा ना पेस्ट इफेक्ट करके, तो यहाँ पर आपको सिंपल पेस्ट इफेक्ट कर लेना है। बैक आना है, ऐड इफेक्ट के अंदर जाना है, यहाँ पर आपको मोशन ब्लर ऐड कर देना है। बस इतना है क्लिप नंबर टू के अंदर। अब आपको क्लिप नंबर थ्री के ऊपर जाना है। क्लिप नंबर थ्री के ऊपर जाने से पहले आपने जो क्लिप नंबर वन जो है उस पर आपको जाना है, इफेक्ट के अंदर जाना है, थ्री डॉट पे जाना है, कॉपी इफेक्ट कर लेना है। क्लिप नंबर थ्री के ऊपर आना है, इफेक्ट के अंदर जाना है, थ्री डॉट पे जाना है, कॉपी किए हुए जो इफेक्ट है वो यहाँ पे आपको पेस्ट कर देना है। सिंपल क्लिप नंबर थ्री हमारी रेडी हो गई। अब हमारी बात आती है क्लिप नंबर फोर की। तो क्लिप नंबर फोर जो है उसके अंदर आपको कौन से इफेक्ट पेस्ट करना है, तो क्लिप नंबर टू के ऊपर आपने जो ऐड किए ना वही आपको कॉपी पेस्ट कर लेना है। ये रही हमारी क्लिप फोर एंड इसके अंदर हम इफेक्ट के अंदर गए, थ्री डॉट पे गए एंड इसको यहाँ पे हमने पेस्ट कर दिया। अब जो ये रही क्लिप नंबर फोर, ठीक है, क्लिप नंबर फोर के अंदर हमने डाल दिए क्लिप नंबर टू के। अब हमको क्या करना है, जो क्लिप नंबर फोर के जो है ना, मतलब ये अभी जो डाले हमने, वही आपको क्लिप नंबर फाइव के अंदर भी ऐड कर देना है, कुछ इस तरीके से, ठीक है। सिंपल हो गया हमारा क्लिप नंबर फाइव भी। अब हमारी बात आती है क्लिप नंबर सिक्स की। तो क्लिप नंबर सिक्स के अंदर हमको स्टार्टिंग में आना है, क्लिप नंबर वन के अंदर जो हमने डाला था वही आपको ऐड मतलब कॉपी कर लेना है एंड यहाँ पर आपको आना है अपने क्लिप नंबर सिक्स के ऊपर, आपको जाना है इफेक्ट के अंदर एंड यहाँ पर आपको जाके पेस्ट इफेक्ट कर लेना है। पेस्ट इफेक्ट करोगे तो यहाँ पर हमारी जो एक दो तीन चार पाँच छः क्लिप है वो रेडी हो चुकी है, देख लो। अब हमारी बात आती है क्लिप नंबर सेवन की और क्लिप नंबर एट की। तो जो क्लिप नंबर सेवन जो है उसके अंदर आप लोगों को कुछ नहीं करना। सबसे पहले आपको जो क्लिप नंबर टू जो है, क्लिप नंबर आप लोग पहचानोगे कैसे, देखो यहाँ पे ऊपर मैंने लिख रखा है, देखो क्लिप नंबर टू करके, ठीक है। तो ज्यादा कंफ्यूजन होने की बात है नहीं। क्लिप नंबर टू पे आना है, इफेक्ट के अंदर जाना है, थ्री डॉट पे जाना है, कॉपी इफेक्ट कर लेने हैं एंड यहाँ पर आप लोगों को आना है अपनी क्लिप नंबर सेवन के ऊपर, जो कि यहाँ पर आपको ऊपर देखने को मिल जाएगी। क्लिप नंबर सेवन के ऊपर आना है एंड यहाँ पर आपको सारे इफेक्ट पेस्ट कर देने हैं। अब हमको आना है अपने clip number seven and clip number eight की जो हमने क्लिप यहाँ पे ऊपर नीचे रखी है उसको सेट करने के ऊपर। तो यहाँ पर हम इसके अंदर ना इंक इफेक्ट ऐड करने वाले हैं, इंक इफेक्ट या फिर इंक ओवरले आप लोग जो भी बोलो वो। तो यहाँ पर आप लोगों को क्या करना है, देखो कुछ इस तरीके से आपने सेट कर लिया। अब सेट करने के बाद यहाँ पर आपको आ जाना है अपने दस पचास के ऊपर। दस पचास के ऊपर आने के बाद यहाँ पर आप लोगों को आना है प्लस वाला आइकन के ऊपर, मीडिया के ऊपर, ऑल पे चले जाना है। यहाँ पर आपको इंक ओवरले मिल जाएगा। सिंपल आपको इंक ओवरले ऐड कर देना है। इंक ओवरले ऐड करने के बाद यहाँ पर आपको मूव एंड ट्रांसफ़र पे जाना है, सेकंड वाले ऑप्शन पे जाना है, इसको रोटेट कर देना है 90 डिग्री। सिंपल बैक आना है, थ्री डॉट पे जाना है, फिल कंपोजिशन एरिया कर लेना है। सिंपल करने के बाद यहाँ पर आपको इसको रखना है अपने वीडियो के ऊपर, देखो कुछ इस तरीके से। एंड यहाँ पर आप लोगों को जो बाकी की जो क्लिप मिल रही है, मतलब जो ओवरले की जो क्लिप है उसको कट कर देना है। एंड यहाँ पर आपको आ जाना है अपने वीडियो के ऊपर एंड कुछ इस तरीके से आपको रख लेना है। अब यहाँ पर आप लोगों को क्या करना है कि ये जो है इसको पहले तो आप सेट कर लो शायद, हाँ देखो ये सेट नहीं हुआ था तो सेट कर लो आप अपने हिसाब से, 90 डिग्री रखना। एंड उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को इफेक्ट के अंदर आना है, ऐड इफेक्ट के अंदर आना है। ऊपर की साइड आपको क्रोमा की मिल जाएगी, सिंपल इसको ऐड करना है। कलर की के अंदर आपको ब्लैक कलर सिलेक्ट कर लेना है। ब्लैक सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप लोगों को जो कि हमारी आएगी आ, ये ओवरले एंड हमारा जो वीडियो, दोनों को यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है। एंड यहाँ पर आप लोगों को ऊपर टू लेयर सिलेक्टेड मिल रहा है, वहां पर आपको जो थर्ड वाला जो बॉक्स है उस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग क्लिक करोगे तो यहाँ पर हमारा ये जो है वो लग के सामने आ चुका है। और हमको इसके अंदर इफेक्ट ऐड करने हैं, वो हमको कैसे करना है, तो यहाँ पर आपको आ जाना है पीछे। पीछे आने के बाद आपको आना है अपनी क्लिप नंबर टू के ऊपर। क्लिप नंबर टू के ऊपर आने के बाद यहाँ पर आपको इफेक्ट के अंदर जाना है। यहाँ पर आपको सारे इफेक्ट को कॉपी कर लेना है। आपको आना है बैक एंड यहाँ पर आपने clip number seven and clip number eight के ऊपर आपको सारे इफेक्ट जो है वो पेस्ट कर देना है। यहाँ पर मैं इसको ग्रुप के अंदर जाता हूँ, एडिट ग्रुप में जाता हूँ एंड यहाँ पर भी मैं इसके अंदर इफेक्ट के अंदर जाके पेस्ट इफेक्ट कर लेता हूँ। सिंपल आता हूँ बैक एंड होप करता हूँ कि ये कुछ हुआ ना हो कांड। देखो ये नहीं हुआ, इसको यहाँ पर आपको इसके ऊपर आपको रख लेना है। उसके बाद आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरीके से, मतलब इसको नीचे ही रखना भाई लोग, वरना कांड हो जाएगा कुछ इस तरीके से। देखो अब ये करने के बाद यहाँ पर आप लोगों को इसके अंदर आना है, ग्रुप एंड मास्क के अंदर, इफेक्ट के अंदर आना है, ऐड इफेक्ट के अंदर आना है। यहाँ पर आपको fade in and fade out मिल जाएगा, इसको ऐड कर देना है। इसको ऐड करने के बाद जो इन है उसको ज़ीरो कर लेना एंड जो आउट है उसको फिफ्टी ही रखना। बस इतना करने के बाद यहाँ पर हमारा ये जो है clip number seven and clip number eight जो है वो कंप्लीट हो चुकी है। अब हमको क्या करना है, यहाँ पर हमको clip number eight and clip number seven को, मतलब जो ग्रुप एंड मास्क है उसको सिलेक्ट करना है एंड यहाँ पर आपको एक ग्रुप में कन्वर्ट कर देना है।
ठीक है, आप लोग ग्रुप में कन्वर्ट कर देना, पता नहीं ये क्यों हो गया। हाँ, तो ग्रुप में कन्वर्ट होने के बाद अब हम आगे बढ़ते हैं क्लिप नंबर नाइन के ऊपर, जो कि ये रहा हमारा क्लिप नंबर नाइन। तो जो क्लिप नंबर नाइन है उसके अंदर आपको क्लिप नंबर वन के इफेक्ट ऐड करने हैं, तो आपको पीछे जाना है, क्लिप नंबर वन के ऊपर आना है, इफेक्ट के अंदर आना है, थ्री डॉट पे जाना है, कॉपी इफेक्ट कर लेना है। सिंपल आपको क्लिप नंबर नाइन के ऊपर जाना है, यहाँ पर आपको इफेक्ट के अंदर जाना है, थ्री डॉट पे जाना है, इसको यहाँ पर आपको पेस्ट कर देना है। बस क्लिप नंबर नाइन के ऊपर पेस्ट करने के बाद जो क्लिप नंबर टेन और क्लिप नंबर इलेवन जो है वो बहुत ज़्यादा दिमाग खाने वाली है और इसके ऊपर थोड़ा सा टाइम भी ज़्यादा जाने वाला है। तो यहाँ पर आप लोगों को मैं दिखाता हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको क्लिप नंबर टेन के ऊपर एक बार क्लिक करना है। यहाँ पर आप लोग ऊपर देख सकते हो कि क्लिप नंबर टेन ही लिखा है, ठीक है। अब यहाँ पर आप लोगों को आना है मूव एंड ट्रांसफर के ऊपर, यहाँ पर आपको आना है थर्ड वाले ऑप्शन के ऊपर। थर्ड वाले ऑप्शन के ऊपर आने के बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि इसको स्टार्टिंग में यहाँ पर आपको की देनी है बारह, रुक जाओ रुक जाओ, ये है क्लिप नंबर टेन, तो हम इसको बारह, मेरे से शायद गलती हो गई है, मेरे को बस एक सेकंड, तो मैं समझ चुका हूँ कि आपको क्या करना है। तो यहाँ पर आपको थर्ड वाले ऑप्शन पे फिर से आ जाना है क्लिप नंबर टेन के ऊपर, एंड यहाँ पर आप लोगों को आ, स्टार्टिंग में की देनी है बारह बयालीस के ऊपर। मैंने यहाँ पे बारह बयालीस की जगह पे बारह बारह लिख दिया था, तो मैं कंफ्यूज हो गया कि भाई बारह सेकंड और बारह के ऊपर तो भाई हमारी क्लिप नंबर नाइन है, तो वो थोड़ा सा मिस्टेक हो गया। तो यहाँ पर आपको की देने के बाद इसको ना छोटा करना है। देखो अब ये छोटा इसलिए कर रहा हूँ, आपको वो भी समझ आ जाएगा। आपको रखना है तेरह सौ पचास। अब मैंने शायद नया प्रोजेक्ट लिया है तो थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है, तो मेरे को भी पता नहीं है, ठीक है। मैंने बस दो बार ही वीडियो बनाया और तीसरी बार ही आप लोगों के सामने बना रहा हूँ, तो मेरे से कोई गलती हो जाए तो मैं आप लोगों के सामने वो एक्सेप्ट कर लूँगा, टेंशन मत लो यार, मैं अभी प्रो नहीं हूँ। क्लिप नंबर टेन के ऊपर मूव एंड ट्रांसफ़र के ऊपर थर्ड नंबर के ऑप्शन के ऊपर हम लोग आ चुके हैं। पहली की दे दी है हमने बारह बयालीस के ऊपर एंड तेरह सौ पचास हमने कर लिया है। आप लोग अपने हिसाब से करना, आप लोगों को कितना जूम रखना है उस हिसाब से। अब आपको जाना है आगे तेरह पाँच के ऊपर, यहाँ पर आपको की देनी है, इसको यहाँ पर आपको बीस पच्चीस कर लेना है, बीस पच्चीस, बीस पच्चीस, कुछ इस तरीके से। अब हमको तीसरी की देनी है जो कि आएगी हमारी तेरह बीस के ऊपर, एंड यहाँ पर इसको फिर से उन्नीस पैंतालीस कर लेना है।
उन्नीस पैंतालीस। एंड यहाँ पर आपको तेरह पच्चीस के ऊपर आपको एक की देनी है, तेरह पच्चीस के ऊपर ही आपको कंफर्म की देनी है। एंड यहाँ पर आप लोगों को इसको ऐसा कैसा रखना है, आपको लास्ट की देनी है तेरह छत्तीस के ऊपर। एंड यहाँ पर आपको इसको करना है तीन हज़ार छः, ठीक है, तीन हज़ार छः आपको कर लेना है भाई, तीन हज़ार छः, तीन हज़ार छः, तीन हज़ार छः, कुछ इतना, ठीक है। अब ये करने के बाद यहाँ पर आप लोगों को इसके अंदर कर्व के अंदर, मतलब कर्व तो देना पड़ेगा ना भाई, इतनी आपने की लगाई है तो तो यहाँ पर आप लोगों को रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, हाँ तो ये रही। इसके अंदर हम कहाँ क्या करेंगे, कर्व में आएंगे एंड कर्व में आने के बाद कुछ इस तरीके का जो हमारा कर्व है वो सेट कर देंगे, कुछ इस तरीके का। हमको आना है इन दो के बीच में एंड यहाँ पर आप लोगों को कुछ इस तरीके का हमको कर्व सेट कर देना है, ठीक है। ये आ गई। अब हम क्या करेंगे, बैक जाके बैक जाएंगे एंड बैक जाने के बाद यहाँ पर हम लोग एक और बार बैक जाएंगे एंड बूम, आप लोग देख सकते हो कि हमारा ये अच्छी तरीके से लग रहा है। अब हम इसके अंदर इफेक्ट्स भी ऐड करेंगे, ऐसा नहीं कि हम इफेक्ट ऐड नहीं करेंगे। तो हमको जाना है पीछे एंड यहाँ पर आपको क्लिप नंबर टू के ऊपर चले जाना है फिर से। ये रही हमारी क्लिप नंबर टू, इफेक्ट के अंदर जाना है, थ्री डॉट पे जाना है एंड यहाँ पर आपको इफेक्ट को कॉपी कर, कर लेना है। एंड यहाँ पर आपको जाना है अपनी क्लिप नंबर टेन के ऊपर एंड इसके अंदर जाने के बाद, इफेक्ट के अंदर जाने के बाद थ्री डॉट पे जाना है एंड पेस्ट इफेक्ट कर लेना है। पेस्ट इफेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि हमारे अंदर इफेक्ट्स लग चुके हैं। अब हमारी बात आती है क्लिप नंबर इलेवन की। जो क्लिप नंबर इलेवन जो है उसके अंदर थोड़ा सा और भी चीज़ें हैं, तो यहाँ पर आप लोगों को सबसे पहले आ जाना है मूव एंड ट्रांसफर के ऊपर। अब आपको फर्स्ट ऑप्शन के ऊपर ही रहना है। यहाँ पर आपको स्टार्टिंग में आपको की देनी है, की देने के बाद ना इसको राइट साइड मूव करना है कुछ इस तरीके से, आ, कुछ इतना काफ़ी है, ठीक है। अब यहाँ पर आप लोगों को आना है सेंटर के अंदर, मतलब चौदह सेकंड पे आपको आ जाना है। यहाँ पर आपको एक बार फिर से की देनी है एंड आपने जो राइट साइड मूव किया था ना उसको सेंटर कर लेना है कुछ इस तरीके से। सेंटर कर लिया। अब इसके अंदर आप लोगों को आ, देखो, हाँ, इसके अंदर भी आप लोगों को कर्व ऐड करना है, तो आपको सेंटर आना है, कर्व में आना है एंड कर्व के अंदर आपको कुछ इस तरीके का कर्व जो है वो आ, सेट करना है।
लाइक दिस, ठीक है। ये आप अपने हिसाब से थोड़ा सा ऊपर नीचे होगा तो ज़्यादा कोई फ़र्क पड़ेगा नहीं भाई, बहुत फ़र्क पड़ेगा, तो देख लेना अच्छे से, उसके बाद ही ये करना। अब आपको बैक आना है, थर्ड वाले ऑप्शन पे आना है। यहाँ पर आप लोगों को तीन की ऐड करनी है। तो सबसे पहली हमारी आएगी स्टार्टिंग के अंदर और उसको आपको कर लेना है बत्तीस सौ बारह, ठीक है। अरे बाप रे बाप रे, बत्तीस सौ बारह। यहाँ पर आपको आना है सेंटर में चौदह बीस के ऊपर, मतलब सेंटर से थोड़ा सा एंडिंग में। एंड यहाँ पर आपको इसको कर लेना है बीस बीस, ला ला ला, बीस बीस। एंड उसके बाद हमको आना है एंडिंग के अंदर, ऐड कर देनी है एक की एंड इसको यहाँ पर आपको कर लेना है छब्बीस सौ चालीस, छब्बीस सौ चालीस, ठीक है, इतना कर लेना है। एंड यहाँ पर आपको आ जाना है बैक। एंड बैक आने के बाद यहाँ पर आपको अभी आपने जो इफेक्ट को कॉपी कर रखा था ना, यहाँ पर आपको फिर से आना है, इफेक्ट के अंदर थ्री डॉट पे जाना है एंड यहाँ पर आपको वही वाले इफेक्ट यहाँ पे आपको पेस्ट कर देना है, जो कि हमारे क्लिप नंबर टू से जो हमने लिए थे वो। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि हमारी ये भी अच्छी तरीके से लग रही है। आप लोगों को मैं Preview दिखाऊंगा, वेट करो थोड़ा सा। अब हम बढ़ते हैं हमारी क्लिप नंबर बारह के ऊपर, ठीक है। क्लिप नंबर बारह ये रही। क्लिप नंबर बारह के ऊपर हमको क्लिप नंबर वन के सारे इफेक्ट को कॉपी पेस्ट करना है। तो हम आते हैं आगे, मतलब पीछे, आगे पीछे आप लोग देख लेना यार, मेरा दिमाग घुमा हो चाह रहा है। तो क्लिप नंबर वन के ऊपर आना है, इफेक्ट के अंदर आना है, थ्री डॉट पे जाना है। यहाँ पर आपको कॉपी इफेक्ट कर लेना है एंड आपको जाना है अपने क्लिप नंबर बारह के ऊपर, इफेक्ट के अंदर आना है, थ्री डॉट पे जाना है, यहाँ पर आपको पेस्ट इफेक्ट कर लेना है। अब क्लिप नंबर तेरह के ऊपर आना है। तेरह के ऊपर आने के बाद अपने फिर से जाना है आगे क्लिप नंबर टू के ऊपर एंड सारे इफेक्ट कॉपी कर लेना है एंड आपको क्लिप नंबर तेरह के ऊपर जाके इफेक्ट के अंदर जाके थ्री डॉट पे जाके पेस्ट इफेक्ट कर लेना है। फिर से आपको आना है आगे पहली क्लिप के ऊपर एंड सारे इफेक्ट को कॉपी कर लेना है एंड हमारी जो लास्ट जो क्लिप है उसके अंदर जाके इफेक्ट को पेस्ट कर देने हैं। जैसे ही आप लोग इफेक्ट को पेस्ट करोगे, यहाँ पर हमारा जो ट्रांजिशन है क्लिप्स का ख़त्म हो गया है। अगर आप लोगों को समझ नहीं आया तो भाई वीडियो वापस देख लो, समझ आ जाएगा। बाकी अब हम आते हैं स्टार्टिंग में। स्टार्टिंग के अंदर आने के बाद इसके अंदर हम लोग क्या करेंगे, cc कर देते। उसके बाद आप लोगों को मैं एक्सपोर्ट करके दिखा देता हूँ कि कैसा बना है। तो यहाँ पर आपको आना है प्लस वाला आइकन के ऊपर, एक शेप लेना है। शेप लेने के बाद इसको फिल स्क्रीन कर देना है। और ये वाली cc मेरे को सुंदर भाई ने दी है, तो भाई सुंदर भाई thank you.
और आपको सुंदर भाई की चैनल मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन के ऊपर जाके चेकआउट कर लियो। तो सबसे पहले यहाँ पर आप लोगों को करना क्या है, इसको फिल स्क्रीन कर लेना है। फिल स्क्रीन करने के बाद इफेक्ट के अंदर जाना है, एड इफेक्ट के अंदर जाना है। सबसे पहले यहाँ पर आपको अदर वाले ऑप्शन पे चले जाना है। यहाँ पर आपको कॉपी बैकग्राउंड मिल जाएगा, इसको ऐड कर देना है। कॉपी बैकग्राउंड ऐड करने के बाद ऐड इफेक्ट के अंदर जाना है। यहाँ पर आपको रिसेंटली मिल जाएगा एक्सपोजर, इसको ऐड करना है। इसको ऐड करने के बाद यहाँ पर आपको इसको 0.20 कर लेना है, 0.20 कर लेना है स्टार्टिंग में, आप उसके बाद ऊपर नीचे कर सकते हो। गामा को यहाँ पर आपको इंक्रीज करना है वन पॉइंट ज़ीरो एटी फाइव कुछ इस तरीके से। सिंपल बैक आ जाना है, एड इफेक्ट के अंदर जाना है, कलर एंड लाइट्स के अंदर जाना है, ब्राइटनेस एंड कॉन्ट्रास्ट को ऐड कर देना है। ब्राइटनेस कॉन्ट्रास्ट को ऐड करने के बाद जो ब्राइटनेस है, ब्राइटनेस को हमको फाइव परसेंट ऐड करनी है। सिंपल बैक आना है, ऐड इफेक्ट के अंदर जाना है, कलर एंड लाइट्स के अंदर जाना है। यहाँ पर आपको हाईलाइट एंड शेडो मिल जाएगा। भाई कहाँ है, भाई कहाँ है, ये रहा, इसको ऐड कर देना है। इसको ऐड करने के बाद यहाँ पर आपको जो हाईलाइट है, हाईलाइट को 130 कर लेनी है एंड जो शेडो है, शेडो को थोड़ा सा माइनस करना है, 90 कर लेना है, 100 से 90 कर लेना है। बैक आना है, ऐड इफेक्ट के अंदर जाना है, कलर एंड लाइट्स के अंदर जाना है। यहाँ पर आपको सिचुएशन एंड वाइब्रेंस मिल जाएगा, इसको ऐड करना है। सिचुएशन को यहाँ पर आपको प्लस के अंदर 78 कर लेना है, कुछ इस तरीके से। बैक आना है, ऐड इफेक्ट के अंदर जाना है, यहाँ पर आपको ब्लर के अंदर जाना है, शार्प पेन मिल जाएगा, शार्प पेन को ले लेना है एंड यहाँ पर आप लोगों को ज़ीरो पॉइंट फोर्टी सेवन आपको कर लेना है, कुछ इस तरीके से। बैक आना है एंड यहाँ पर आप लोगों को ऐड इफेक्ट के अंदर जाना है, यहाँ पर आपको सर्च पे जाना है, यहाँ पर आपको लिखना है स्पिन ब्लर, ठीक है, स्पिन ब्लर लिख लेना है। यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके का आ जाएगा। सिंपल इसको ऐड करना है, ओपन करना है। ओपन करने के बाद जो इसका एंगल है इसको 1.1 कर लेना है, कुछ इस तरीके से। एंड सिंपल बैक आ जाना है। बैक आ जाने के बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हो हमारी जो cc है वो लग चुकी है। हमको क्या करना है, सारे क्लिप्स के ऊपर रेक्टेंगल को ऐड कर देना है, कुछ इस तरीके से। देख सकते हो आप, देख सकती हो, देख सकते हो आप लोग। जहाँ जहाँ पर आपको लगे कि भाई थोड़ा सा ज़्यादा हो रहा है, कम हो रहा है, तो आप अपने हिसाब से उसको ऊपर नीचे कर लेना। देखो अब आपको कुछ भी नहीं करना है, यहाँ पर आप लोगों को अपना जो वीडियो है वो मैं एक्सपोर्ट करके दिखाता हूँ। तो एक्सपोर्ट पे मैं गया, यहाँ पर आपको टेन एटी पी कर लेना है या फिर आपको टू के कर लेना है। यहाँ पर मैं आपको ten eighty P sixty F P S and quality जो है उसको हाई रखता हूँ एंड एक्सपोर्ट कर लेता हूँ। जब तक यार वीडियो एक्सपोर्ट हो रही है ना, मैं बोलता हूँ कि यार वीडियो को लाइक कर दो एंड अच्छा सा कमेंट कर दो। आप लोग कमेंट बिल्कुल भी नहीं करते और मेरे को बिल्कुल भी वीडियो बनाने का मन नहीं करता फिर। तो भाई प्लीज़ लाइक कर दो, कमेंट कर दो, चैनल पर ना तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बाजू वाले घंटे को भी दबा दो और वीडियो अपने फ्रेंड के साथ भी शेयर कर दो। उनको भी बोलो कि भाई यहाँ पे आप लोगों को Step by Step देखने को मिल रहा है सब चीज़ें। तो अगर उन लोगों को सच्ची में कुछ सीखना है, सच्ची में कुछ एडिटिंग वेडिटिंग करना है, तो उनकी हेल्प हो जाएगी इससे। तो प्लीज़ कर दो। यहाँ पे ये 42 हो गया है, थोड़ा सा मैं इसको कट करता हूँ। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि हमारा 100% हो गया। एंड उसके बाद यहाँ पर मैं आप लोगों को Preview दिखाता हूँ। देखो
You're supposed to say thank you.
देखो हमारा वीडियो एकदम क्लियर एंड एकदम परफेक्ट बन चुका है। यहाँ पर आपको इसको सेव करना है। सेव करने के बाद आपको इसकी क्वालिटी इनहेंस करनी है। तो यहाँ पर मैं करता हूँ इसको क्लोज, क्योंकि मैंने पहले ही वीडियो को बना के रखा है। यहाँ पर आपको अपनी एप्लीकेशन ओपन कर लेनी है, जो कि होगी हमारी Vmake करके। सिंपल यहाँ पर आपको क्वालिटी के ऊपर आना है, मतलब यहाँ पर आपको इमेज क्वालिटी के ऊपर आना है। यहाँ पर आपको अल्ट्रा एच डी कर लेना है, ट्राई नाउ कर लेना है। ट्राई नाउ करने के बाद यहाँ पर आपको अपनी जो वीडियो है वो वीडियो को यहाँ पे आपको ऐड कर लेना है। यहाँ पर ये रही मेरी वीडियो एंड यहाँ पर ये क्या बोल रहा है भाई कि अच्छा, तो हम कर लेंगे हमारा वाईफाई ऑन। वाईफाई ऑन कर मैंने एंड अब यहाँ ये वाईफाई ऑन करने के साथ हमारा जो वीडियो है वो इनहेंस होना स्टार्ट हो गया है, आप लोग देख सकते हो। तो जब तक ये इनहेंस नहीं होता तो यहाँ पर मैं थोड़ा छोटा सा कट लगाता हूँ। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हो कि हमारा 100% वीडियो हो गया है एंड 100% होने के बाद कुछ आपके सामने इस तरीके का आ जाएगा। यहाँ पर मैं आप लोगों को प्ले करके दिखाता हूँ। ये जो विदाउट cc है, देखो अब यहाँ पर हम लोग Text Animation सीखने वाले हैं, पर Text Animation सीखने से पहले मैं आप लोगों को, अगर जो आप लोग पीसी के अंदर क्वालिटी इनहेंस करने वाले हो और पीसी के अंदर cc करने वाले हो, तो उस उन लोगों के लिए मैं फटाफट से बता देता हूँ एंड उसके बाद हम लोग Text Animation करेंगे।
तो मैं आ चुका हूँ अपने पीसी की स्क्रीन के ऊपर। आपको भी अपना पीसी वगैरह ऑन कर लेना है। उसके बाद अब आपको अपना After Effects है वो ओपन कर लेना है। यहाँ पर मैं अपना After Effects ओपन कर लेता हूँ। ओपन होने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। अगर आप लोग बिगिनर्स हो तो कोई टेंशन वाली बात नहीं, मैं आप लोगों को Step by Step इसका भी सिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर जाना है। यहाँ पर आपको न्यू कंपोजिशन के ऊपर जाना है। यहाँ पर आपको अपना जो भी नाम लिखना है वो आप लोग लिख लेना। यहाँ पर मैं कुछ भी लिख लेता हूँ। चलो मैंने सिर्फ के लिख दिया। उसके बाद प्रीसेट में जाना है। प्रीसेट में जाने के बाद यहाँ पर आपको Social media landscape HD ले लेना है। एंड यहाँ पर आपको जो फ्रेम रेट मिलेगा इसको यहाँ पर आपको 60 कर लेना है। एंड उसके बाद ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। तो सिंपल आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको अब राइट क्लिक करना है। यहाँ पर आपको इंपोर्ट पे जाना है, फाइल पे जाना है। यहाँ पर आपको अपना वीडियो ले लेना है जो कि आपने अभी जो Alight Motion के अंदर बनाया है वो। तो यहाँ पर मैं डबल क्लिक करके ले लिया। इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करना है अपने टाइमलाइन के ऊपर। टाइमलाइन के ऊपर ड्रैग एंड ड्रॉप करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का आ जाएगा। आप लोग देख सकते हो, देखो पूरा का पूरा वीडियो आ जाएगा। बस आपको इसके ऊपर cc करनी स्टार्ट करनी है। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले आगे आ जाना है। यहाँ पर आपको राइट क्लिक करना है, टाइमलाइन के ऊपर न्यू पे जाना है, एडजस्टमेंट लेयर ले लेनी है। ये लेने के बाद यहाँ पर आपको इसको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको सारे इफेक्ट्स वगैरह डालने हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आएगा हमारा लुक, तो लुक ऐड कर देना है। थोड़ा सा लोड लेगा, उसके बाद आपके सामने आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको एडिट पे क्लिक करना है। एडिट पे क्लिक करोगे तो थोड़ा सा ये लोड लेगा, तो मतलब लोड होने में, तो उसके बाद यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके का आ जाएगा। सिंपल यहाँ पर आपको टूल के ऊपर जाना है। यहाँ पर आपको सबसे पहले ये ऑप्टिकल डिफ्यूज़न मिल जाएगा, इसको ले लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको लेना है चैनल मिक्सर करके। उसके बाद यहाँ पर आपको एस कर्व ले लेना है। एंड उसके बाद यहाँ पर आपको शेडो एंड हाईलाइट ले लेना है। तो इतना लेने के बाद यहाँ पर आपको टूल को बंद कर देना है। सबसे पहले यहाँ पर आपको ऑप्टिकल डिफ्यूज़न के ऊपर आना है। एंड उसके बाद यहाँ पर आपको जो मैं बोलता हूँ उतनी सेटिंग आपको रख लेनी है, ज़्यादा आप लोगों को रखनी है नहीं, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो थर्ड नंबर पे है ये हमारा फॉल फॉल आउट करके, फॉल ऑफ करके, उसको यहाँ पर आपको 170 कर देना है, कुछ इतना आपको कर लेना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको जो ग्लो मिलेगा, ग्लो को यहाँ पर आपको पॉइंट सात सौ चालीस कर देना है। उसके बाद हाईलाइट ओनली जो है उसको भी आपको इंक्रीज़ करना है, यहाँ पर आपको रखना है 87.8। उसके बाद जो लस्टर है उसको यहाँ पर आपको 50 रखना है, उसका उसका कुछ करना नहीं है। बाकी जितनी भी चीज़ें हैं यहाँ पर आपको सेम रखनी है। उसके बाद यहाँ पर आपको आना है चैनल मिक्सर के ऊपर।
एंड चैनल मिक्सर, एक ही सेकेंड, यहाँ पर हमको एक और इफेक्ट ऐड करना है। टूल के अंदर जाएंगे हम, यहाँ पर हम ऐड करेंगे hue saturation and hue saturation को सबसे पहले हम लोग चेंज करेंगे, तो उसको रखना है हमको एक सौ पाँच, मतलब थोड़ा सा इंक्रीज़ करना है हमको। एक सौ पाँच मैं मैन्युअल कर देता हूँ। उसके बाद चैनल मिक्सर आएगा, तो उसको हमको कितना रखना है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि सबसे पहले हमको चेंज क्या करना है, ग्रीन के अंदर आना है। देखो ग्रीन के अंदर यहाँ पर आपको ना थोड़ा सा ना इसको डिक्रीज़ करना है। देखो ग्रीन के अंदर जो है plus one point triple zero है ना, इसको यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको plus zero point seven five four आपको कर लेना है और सिंपल आपका इतना ही रखना है, बाकी कुछ चीज़ें ऊपर नीचे करनी नहीं है। इतना करने के बाद यहाँ पर आपको आना है एस कर्व के ऊपर। एस कर्व को यहाँ पर आपको मैन्युअली मैं करना सिखा देता हूँ। तो सबसे पहले ये जो मिड पॉइंट है ना, उस पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। इसको यहाँ पर आपको zero point two eight two आपको कर लेना है। उसके बाद जो ब्राइटनेस है, ब्राइटनेस को भी यहाँ पर सिलेक्ट करनी है, zero point six six five आपको ये भी कर लेना है। कुछ इस तरीके से आप करोगे तो यहाँ पर आपका ये जो एस कर्व जो है वो भी सिलेक्ट हो जाएगा, मतलब सेट हो जाएगा। उसके बाद आएगा हमारा highlight and shadow, shadow highlight. तो जो सबसे पहले शेडो मिलेगा, शेडो को यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है, इसको यहाँ पर आपको पॉइंट नाइन्टी सिक्स कर लेना है और उसके बाद पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो आपको कर लेना है। मतलब ये उसको उतना ही रखना है, ज़्यादा आप लोगों को कुछ करने की ज़रूरत है नहीं। हाईलाइट को अगर आप लोग प्लस माइनस करना चाहो, अगर आपको लग रहा है कि आपको प्लस माइनस करना चाहिए तो आप लोग कर सकते हो, ज़्यादा कुछ उसमें दिक्कत वाली बात है नहीं। सिंपल यहाँ पर आपको राइट के ऑप्शन पे टैप करना है। जैसे ही हम राइट के ऑप्शन पे टैप करेंगे, यहाँ पर आपके सामने ये जो लुक है वो अच्छे तरीके से आ गया है। अब हम इसके अंदर दो तीन इफेक्ट ऐड करेंगे जो कि बेसिक बेसिक ही इफेक्ट है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे डालेंगे sharp pen and sharp pen को हम कर देंगे पैंतीस और उसके बाद हम लोग एक और इफेक्ट डालेंगे जो कि होगा हमारा अनशार्प मास्क करके एंड इसको यहाँ पर हम करेंगे अमाउंट को करेंगे थर्टी, रेडियस को करेंगे यहाँ पर हम पंद्रह एंड एक और इफेक्ट ऐड करेंगे जो कि होगा हमारा डिटेल, रुक जाओ, ये रहा डिटेल प्रेक्सविंग अपस्केल करके, तो इसको ऐड करेंगे एंड यहाँ पर आपको रिड्यूस नॉइज़ जो है ना, इसको यहाँ पर आपको हंड्रेड कर देना है एंड उसके बाद जो डिटेल है ना, इसको भी यहाँ पर आपको हंड्रेड कर देना है। मतलब तीनों ऑप्शन को यहाँ पर आपको हंड्रेड कर देना है।
कुछ इस तरीके से। एंड सिंपल यहाँ पर आपको एक लास्ट इफेक्ट ऐड करना है जो कि होगा हमारा बीसीसी कलर करेक्शन, इसको ऐड कर देना है। एंड थोड़ा सा लोड लेगा एंड उसके बाद आपका ये आ जाएगा। उसके बाद देखो यहाँ पर आपको ब्राइटनेस मिलेगी, तो ब्राइटनेस यहाँ पर आपको अपने हिसाब से देख लेने। यहाँ पर मैं आ, मैंने 6.0 रखी थी एंड आप लोग चाहो तो आप इसको इंक्रीज भी कर सकते हो आप अपने हिसाब से। देखो उसके बाद यहाँ पर आपको आना है सिचुएशन के ऊपर, यहाँ पर आपको सिचुएशन मिलेगा, ठीक है। इसके ऊपर आपको आना है, यहाँ पर आपको इसको कर लेना है उनतीस कर लेना है, ठीक है। एंड उसके बाद वाला जो आएगा हमारा आउटपुट ब्लैक करके, उसको यहाँ पर आपको तैंतीस कर लेना है। एंड उसके बाद जो आएगा आउटपुट वाइट करके, उसको कुछ नहीं करना। एंड उसके बाद आएगा मिक्स विथ ओरिजिनल, ठीक है, उसको यहाँ पर आपको बत्तीस कर लेना है, कुछ इस तरीके से। एंड सिंपल यहाँ पर हमारा ये जो है एकदम से कंप्लीट हो गया हमारा cc. देखो यहाँ पर आप लोगों को लगेगा कि ये बहुत ज़्यादा वाइट है, बट ऐसा नहीं है। आप लोग अगर एक बार एक्सपोर्ट करके देखोगे, एक्सपोर्ट करके देखोगे तो आपका ये अच्छा लगने लगेगा। देखो कुछ इस तरीके से है हमारा पूरा। बस आपको कुछ भी नहीं करना है, यहाँ पर आपको अपना जो ये है एडजस्टमेंट लेयर, इसको आपको अपने वीडियो के ऊपर खींच लेना है। एंड उसके बाद यहाँ पर आपको ये जो है अपना टाइमलाइन को क्लोज कर देना है, आपका जहाँ पे वीडियो है वहाँ तक। उसके बाद आपका अपना जो वीडियो है उसको रेंडर कर लेना है। देखो बाकी अगर आप लोगों को सच्ची में लग रहा है कि भाई मेरी जो ब्राइटनेस है वो बहुत ज़्यादा लग रही है, तो यहाँ पर देखो ये जो ब्राइटनेस वाला ऑप्शन है उसको आप लोग इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हो, देख लो। बट यहाँ पर मैंने छः रखा था, वो एकदम से सही था, छः पॉइंट ज़ीरो। एंड उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको अपना जो प्रोजेक्ट है उसको सेव कर लेना है, कंट्रोल एस करके कुछ भी नाम डाल देना है। आप लोग करना चाहें तो आप लोग कर लेना, यहाँ पर मेरे को नहीं करना। एंड उसके बाद यहाँ पर आपको कंट्रोल एम करना है एंड यहाँ पर आपको बेस सेटिंग मिल जाएगी। एंड यहाँ पर आपको आउटपुट मतलब फॉर्मेट ऑप्शन मिल जाएगा, वीडियो में जाना है। एंड यहाँ पर आप लोगों को देखो अब बीटरेट जो है ये मतलब बीटरेट इकोडिंग है, इसको यहाँ पर आपको सी बी आर कर लेना है। एंड इसको यहाँ पर आपको जो टारगेट बीटरेट है उसको यहाँ पर आपको 50 कर लेना है, ओके कर लेना है, ओके कर लेना है। एंड यहाँ पर आपको आउटपुट टू मिलेगा, उसके अंदर आपने जो नाम डाला होगा स्टार्टिंग में कंपोजिशन बनाने के टाइम पे वही आपका आ जाएगा की। तो सिंपल मैं इसको के कर लेता हूँ एंड इसको यहाँ पर आपको रेंडर कर लेना है। जैसे ही रेंडर होगा थोड़ा सा टाइम लेगा, दो तीन मिनट आपके पीसी के ऊपर जाएगा कि आपका कितना हाई एंड पीसी है, उस हिसाब से ये हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना जो टोपास है उसको ओपन करना है। यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, अपना ये After Effects मैं बंद कर देता हूँ क्योंकि हमारा जो After Effects का काम था वो ख़त्म हो चुका है।
एंड उसके बाद मैं अपना टोपाज जो है वो ओपन कर दो। टोपाज कुछ इस तरीके से ओपन होगा। तो ओपन होता है तब तक यार वीडियो को लाइक कर दो यार प्लीज़। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। सिंपल यहाँ पर आपको प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है या फिर आप ब्राउज के ऊपर भी क्लिक कर सकते हो। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने ये आ जाएगा। यहाँ पर मेरा वीडियो कहाँ पे होगा, रुक जाओ, OBS के अंदर होगा शायद, हाँ। तो उसके बाद ये रहा मेरा cc वाला वीडियो, आप लोग देख सकते हो ये एकदम लग रहा है। बस आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पर जो इसकी जो सेटिंग्स है ना वो यहाँ पर आपको चेंज करनी है। पहली जो चार सेटिंग है वो तो भाई सेम ही होगी, हाई प्रोग्रेसिव, हाई कंपोजिशन, ठीक है, कंप्रेशन। उसके बाद जो आएगा हमारा फाइन ट्यून, ठीक है। ये चार तो आपको पता ही होगी अगर आप लोग मतलब हो भाई पीसी के एडिटर तो। और उसके बाद जो आएगा हमारा मॉड्यूल पैरामीटर्स, बस वो आपको थोड़ी सी चेंज करनी है, जो मैंने अपने हिसाब से यहाँ पे ऐड की है वो यहाँ पर मैं आप लोगों को बोल देता हूँ। तो सबसे पहला आएगा हमारा पहला जो ऑप्शन आएगा उसको यहाँ पर आपको कर लेना है 85। उसके बाद जो डिटेल आएगा उसको यहाँ पर आपको करना है 50। उसके बाद आएगा शार्पन को करना है यहाँ पे 20। उसके बाद जो रिड्यूस नॉइस है उसको यहाँ पर आपको कर लेना है 100। उसके बाद जो बाकी के दोनों ऑप्शन है ना उसको यहाँ पर आपको 0 0 कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको आउटपुट मिलेगा, आउटपुट साइज़ मिलेगा, इसको यहाँ पर आपको 100 रखना है। फॉर्मेट ऑप्शन को यहाँ पर आपको एम पी फोर रखना है। यहाँ पर आपको रेड फैक्टर को यहाँ पर आपको 12 रखना है। यहाँ पर आपको स्टार्ट प्रोग्रेसिव के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग करोगे उसके बाद आपका जो वीडियो है वो एक्सपोर्ट या फिर जो वीडियो क्वालिटी है वो इनहेंस होना स्टार्ट हो जाएगी। थोड़ा सा टाइम लेगा ये एक डेढ़ घंटा, उसके बाद आपका जो वीडियो है वो एकदम ऑसम तरीके से इनहेंस हो जाएगा और आपके पीसी के अंदर सेव हो जाएगा। फिर आप अपने हिसाब से जहाँ मर्जी आप वहाँ इसको अपलोड वगैरह कर सकते हो। बट अपलोड करने से पहले हमको Text Animation सीखना है, तो वो सीखने के लिए मैं आपको मिलता हूँ आपकी फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर।
तो यहाँ पर आपको अपना Alight Motion है वो ओपन कर लेना है, जो कि होगा हमारा Text Animation के लिए। और Text Animation के बाद आपका जो वीडियो है वो पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने अपना Alight Motion है वो ओपन कर लिया है। यहाँ पर आपको प्लस वाले आइकन पर जाना है, नाइन टू सिक्सटी वाला रेशियो लेके यहाँ पर आपको क्रिएट प्रोजेक्ट के ऊपर टैप कर देना है। बट यहाँ पर मैंने पहले ही जो प्रोजेक्ट वो बना के रखा है, तो मैं बैक जाता हूँ, प्रोजेक्ट पे जाता हूँ एंड यहाँ पर मेरा जो प्रोजेक्ट था यहाँ पर मैंने ले लिया है। उसके अंदर मैंने अपना जो वीडियो है उसको भी इंपोर्ट करके रखा है। आप लोगों को प्लस वाले आइकन पर जाना है, मीडिया में जाके आपको अपना जो वीडियो है वो ले लेना है। वीडियो लेने के बाद यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके का आ जाएगा। यहाँ पर आपको फर्स्ट ऑफ आपको क्या करना है, वीडियो को एक बार क्लिक करना है, मूव एंड ट्रांसफर पे आना है, सेकंड वाले ऑप्शन पे आना है, इसको यहाँ पर आपको 90 डिग्री कर लेना है, माइनस के अंदर बैक आना है, थ्री डॉट जाना है, इसको यहाँ पर आपको फिल कंपोजिशन एरिया कर लेना है। जैसे ही आप फिल कंपोजिशन एरिया करोगे उसके बाद यहाँ पर आपका जो पूरा वीडियो है वो अपना आ जाएगा नाइन टू सिक्सटी में, ठीक है। ये करने के बाद यहाँ पर आपको अपना एनिमेशन मतलब जो टेक्स्ट एनिमेशन है वो लिख मतलब करना है, हमारा जो डायलॉग है वो लिखना है। तो हम सबसे पहले आ जाते हैं स्टार्टिंग के अंदर, यहाँ पर हम लोग जाते हैं प्लस के अंदर, टेक्स्ट के अंदर, एंड यहाँ पर आपको सबसे पहले लिखना है थैंक यू, ठीक है, थैंक थैंक लिखना है, ठीक है, सबसे पहले। उसके बाद यहाँ पर आपको इसको सेंटर करना है, फॉन्ट पे जाना है, यहाँ पर आप लोगों को मैं जो फॉन्ट आपको दूंगा ना वो फॉन्ट यहाँ पर आपको ऐड कर लेने हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये रहे मेरे फॉन्ट, देखो ये वाला ये वाला फॉन्ट मैं ले रहा हूँ। फॉन्ट लेने के बाद कलर पे जाना है एंड कलर यहाँ पर आपको अपने हिसाब से चूज़ करना है। यहाँ पर मैं ये वाला रेड रख रहा हूँ, ठीक है, ये वाला रेड मैंने रख लिया। सिंपल राइट के ऑप्शन पे टैप करता हूँ एंड सॉरी उसके पहले एडिट में जाता हूँ एंड यहाँ पर आपको जो साइज़ मिल रहा है ना, साइज़ को यहाँ पर आपको इंक्रीज कर लेनी है थोड़ी, सेवेंटी सेवेंटी टू कर लेता हूँ मैं। चलो बैक आता हूँ, बैक आता हूँ, मूव एंड ट्रस्ट पे जाता हूँ एंड रोटेट कर लेता हूँ एंड यहाँ पर इसको नीचे के साइड रखता हूँ, थोड़ा बड़ा हो चुका है, इसको मैं छोटा कर देता हूँ। एंड ये जो कलर है वो बहुत ब्राइट लग रहा है बट चल जाएगा, थोड़ा सा इसको बड़ा कर देता हूँ, चलो ठीक है, यहाँ पे रख लिया। और उसका उसके बाद सबसे पहले यहाँ पर आपको बस ये एक जो हमने लेयर लेना इसके अंदर सारा इफेक्ट हम लोग डाल देंगे, बाकी हम लोग डुप्लीकेट लेयर कर देंगे सारे, तो ज़्यादा आप लोगों को दिक्कत नहीं होगी। तो यहाँ पर हम जाते हैं फिर से लेयर के ऊपर, बॉर्डर एंड शेडो में जाता है, शेडो में जाता है, शेडो को ऑन कर लेते हैं एंड सिंपल बैक आते हैं। बैक आने के बाद यहाँ पर आप लोगों को अब इसके अंदर थोड़े से इफेक्ट्स डालना है। तो इफेक्ट के अंदर आना है, ऐड इफेक्ट के अंदर आना है, अदर वाले ऑप्शन सॉरी यहाँ पर आपको टेक्स्ट के अंदर जाना है, यहाँ पर आपको टेक्स्ट स्पेसिंग मिल जाएगा। सिंपल टेक्स्ट स्पेसिंग लेने के बाद टेक्स्ट स्पेसिंग की जो परसेंट है वो यहाँ पर आपको टू परसेंट कर लेनी है। बैक आना है, ऐड इफेक्ट के अंदर जाना है, यहाँ पर आपको सर्च पे जाना है, ग्लो लिखना है, सिंपल इसको ऐड कर देना है। सिंपल इसको ऐड करने के बाद यहाँ पर आप लोगों को जो रिड्यूस है इसको यहाँ पर आपको हंड्रेड रखना है, अल्फा को यहाँ पर आपको ट्वेल्व कर लेना है। उसके बाद जो हार्डनेस है ट्वेल्व करना है एंड हार्डनेस जो है हार्डनेस को ज़ीरो कर लेना है। कलर को यहाँ पर आपको वाइट कर लेना है एंड उसके बाद सिंपल बैक आ जाना है, ऐड इफेक्ट के अंदर जाना है, ऊपर यहाँ पर आपको फेड इन आउट मिलेगा, इसको ऐड कर देना है। एंड इसको ऐड करने के बाद यहाँ पर आप लोगों को इसको ओपन करना है एंड जो हमारा आउट है आउट को ज़ीरो कर लेना है एंड जो हमारा इन है इन को यहाँ पर आपको थर्टी कर लेना है।
सिंपल इतना करने के बाद यहाँ पर हमारा जो पूरा का पूरा जो एक लेयर था वो कंप्लीट हो चुका है। सिंपल यहाँ पर आपको जाना है बैक एंड बैक जाने के बाद यहाँ पर आपको इसका डुप्लीकेट लेयर कर लेना है। एंड डुप्लीकेट लेयर करने के बाद इसको सिलेक्ट करना है, एडिट टेक्स्ट पे जाना है। एंड यहाँ पर आपको अपना जो आगे का है थैंक लिखा, उसके बाद हमको यू लिखना है। तो हमने यू भी लिख दिया और इसको हम पूरा कैपिटल नहीं लिखना, हमको स्मॉल ही लिखना है पूरा का पूरा। एंड उसके बाद इसका जो कलर है, कलर एंड फिल में जाके कलर को भी चेंज करना है, वाइट कलर कर देना है। एंड उसके बाद हमको इसको 18 सेकेंड से रखना है, ठीक है। तो मतलब थोड़ा सा आगे से इसको कट करना है। तो 18 सेकंड पे हम आ गए एंड यहाँ से मैंने इसको कट कर दिया। एंड उसके बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि यू भी आ चुका है एंड you को मैं कुछ यहाँ से रखता हूँ, ठीक है। और उसके बाद इसको एक और बार डुप्लीकेट लेयर करना है एंड जो यू लिखा है यू को इरेज करके यहाँ पे हम लोग क्वेश्चन मार्क लगा देंगे। एंड सिंपल राइट के ऑप्शन पे टैप करता हूँ एंड उसके बाद जो हमारा क्वेश्चन मार्क है उसको भी हम अपने यू के पीछे लगा देते हैं कुछ इस तरीके से। और उसके बाद जो हमारा क्वेश्चन मार्क है उसको भी थोड़ा सा कट करना पड़ेगा। तो मैं आ जाता हूँ छत्तीस पे, ज़ीरो पॉइंट छत्तीस पे आके इसको भी मैंने कट कर दिया। एंड उसको रखना कितने सेकंड पर है, तो हमको रखना है एक बयालीस तक। एंड बाकी का जो पार्ट है उसको मैं कट कर देता हूँ एक साथ सिलेक्ट करने के बाद। एंड उसके बाद आप लोग देख सकते हो कि कुछ इस तरीके से हमारा बन के रेडी हो चुका है। अब हमको क्या करना है, अब हमको जाना है आगे, आगे की लिखना, आगे लिखना है। तो सबसे पहले इसको ना हम क्या करते हैं, एक डुप्लीकेट लेयर कर देते हैं। एंड डुप्लीकेट लेयर करके इसको आगे रख देते हैं, हमको आगे ज़रूरत पड़ेगी इसकी, तो ऊपर रख देते हैं। अब हम क्या करेंगे, ये जो है हमारा इसको हम कर देंगे एक ग्रुप के अंदर मर्ज, ठीक है। ग्रुप में करने के बाद ग्रुप के ऊपर आना है, यहाँ पर हमको इफेक्ट के अंदर जाना है, ऐड इफेक्ट के अंदर जाना है। यहाँ पर आपको ऊपर फेड इन आउट मिल जाएगा, इसको ऐड करना है। यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या करना है, जो ये हमारा इन है ना इसको जीरो कर लेना है, आउट जो है ना इसको ट्वेंटी कर लेना है। तो इससे होगा क्या कि हमारा जो ये एक है थैंक यू, ये पूरा कंप्लीट हो गया, ठीक है। इसके अंदर हम बाकी इफेक्ट हम ऐड करेंगे, बट अभी रुक जाओ, हम पूरा डायलॉग पहले लिख लेते हैं, ठीक है। ये ऐड करने के बाद हमको आना है एक बयालीस के ऊपर एंड वहां से हमको जो दूसरा जो डायलॉग की जो दूसरी लाइन है वो यहाँ पे हमको लिखनी है। तो हमारी जो दूसरी डायलॉग की लाइन थी वो यहाँ पे मैं लिखता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर मैं जाता हूँ लेयर पे, एडिट टेक्स्ट पे, एंड यहाँ जाके हमारा जो वो था मैं यहाँ पे लिखना स्टार्ट करता हूँ यू आर करके, ठीक है। उसके बाद इसको भी सेंटर रखना है। अब यहाँ पे हम जो फॉन्ट है ना वो दूसरे लेने वाला है, तो बस सिंपल आपको फॉन्ट चेंज करना है। तो यहाँ पर आपको जाना है व्यू ऑल के ऊपर एंड वहाँ जाके मतलब व्यू ऑल कर लेना है। यहाँ पर आपको मैं Telegram पे जो फॉन्ट दूंगा ना वो फॉन्ट यहाँ पर आपको सिंपल ऐड करना है, जो कि होगा हमारा ये वाला, ठीक है। ये वाला यहाँ पे हम ले ले लेंगे, ठीक है। ये ले लिया मैंने गोथम बोल्ड करके, गोथम बोल्ड करके ले लिया हमने। कलर हमको फिर से कर लेना है वाइट, बैक आना है एंड बैक आने के बाद हम क्या करेंगे, इसको एक लाइन में कन्वर्ट कर देंगे एंड इसको छोटा भी कर देंगे, ये बहुत बड़ा है, हम इसको छोटा कर देंगे आ, कुछ इस तरीके से। एंड इसको हम लोग रखेंगे यहाँ पे, ठीक है। यहाँ से हम लोग स्टार्ट करेंगे और हमारा ख़त्म कहाँ पे होगा, तीन चालीस पर हमारा डायलॉग ख़त्म हो रहा है, तो हम इसको यहाँ तक खींच लेंगे। एंड उसके बाद फटाफट से आपको ना इसका डुप्लीकेट लेयर करना है एंड डुप्लीकेट लेयर करने के बाद जो आगे का वर्ड होगा ना वो हम लिख देते हैं, सारे के सारे स्मॉल में आएंगे, ठीक है। सपोज्ड ऐसा कुछ था ना, हाँ ऐसा ही था। उसके बाद इसका जो कलर है, कलर हमको रेड कर देना है एंड इसको भी एक लाइन के अंदर कन्वर्ट कर देना है। भाई हो जा, हाँ इसको अच्छे से करना है एंड उसके बाद इसको भी अब इसके पीछे ऐड कर देना है कुछ इस तरीके से। एंड यहाँ पर आप लोग टेंशन मत लो, यहाँ पर हमारा ये रेड कलर का लाइन आ जाएगा कुछ इस तरीके से। एंड इसके बाद इसको भी डुप्लीकेट डुप्लीकेट लेयर करना है। उसके बाद हमारा जो आगे का जो है टू लिखना है एंड उसका कलर जो है फिर से हमको करना है वाइट एंड इसको इसके पीछे ऐड कर देना है कुछ इस तरीके से, देख लो ऐड कर दिया। उसके बाद हमको फिर से जो वाइट कलर का जो हमारा था ना टेक्स्ट, उसी का यहाँ पे हमको लेना है, डुप्लीकेट लेयर करना है, आगे का जो वर्ड है वो लिखना है से कुछ इस तरीके से। एंड थोड़ा सा नीचे यहाँ पर आपको आ जाना है सेंटर में एंड इसका डुप्लीकेट लेयर करना है एंड यहाँ पर thank you जो है इसका जो टी है उसको यहाँ पर आपको कैपिटल कर लेना है एंड इसको आगे खींच लेना है कुछ इस तरीके से। ये लैग होना स्टार्ट हो गया, मेरा हमेशा का यही सीन है, टेंशन मत लो। आपको एक और बार अब अब आपको क्या करना है, देखो अब आपको ना जो रेड कलर का है ना इसको डुप्लीकेट लेयर कर लेना है एंड इसको मिटा देना है एंड यहाँ पर आपको यू लिख देना है, ठीक है, कुछ इस तरीके से यू लिख दिया एंड you को आपको अपने thank के पीछे ऐड कर देना है कुछ इस तरीके से। अब यहाँ पर आप लोगों को इसको ऊपर की तरफ खींच लेना है, वरना ये बहुत दिक्कत हो जाएगी। अब हमको एक लास्ट में डॉट लगाना है, तो उसके लिए अभी हम एक डुप्लीकेट लेयर करेंगे एंड डुप्लीकेट लेयर करके रिमूव कर देना है एंड यहाँ पर हमको एक डॉट लगा देना है। डॉट लगाने के बाद हमारा डॉट आएगा, उसको हम यू के पीछे लगा देंगे कुछ इस तरीके से, देख लो।
ये करने के बाद हमारा जो टेक्स्ट है वो कंप्लीट हुआ। अब हमको क्या करना है, इसका कट करना है। तो हम इसको कट कैसे करेंगे, बहुत सिंपल है भाई। देखो हमको स्टार्टिंग में आ जाना है और उसके बाद थोड़ा थोड़ा करके यहाँ पर आपको कट करना स्टार्ट करना है। तो यहाँ पर मैं आ जाता हूँ एक पचास के आसपास, यहाँ पर मैंने आ, कर दिया कट, ठीक है। उसके बाद थोड़ा सा आगे जाता हूँ मैं दो सेकेंड के ऊपर एंड यहाँ पर मैंने फिर से कट कर दिया। उसके बाद मैं जाता हूँ ते के ऊपर, जो कि आएगा हमारा एक मतलब दो चौदह के ऊपर एंड इसको मैंने फिर से कट कर दिया। उसके बाद थोड़ा सा आगे और जाना है, thank you आएगा, अब वो आएगा दो इकतीस पे, तो मैंने फिर से कट कर दिया। उसके बाद आएगा हमारा यू, यू थोड़ा सा लेट आता है दो पचास के आसपास एंड उसके बाद आएगा हमारा, ओ, रुक जाओ रुक जाओ, ये thank you okay, ये और ये दोनों साथ में साथ में ही आपको रखना है, ठीक है। जो डॉट है और वो जो है वो दोनों आपको साथ में रखना है। आ, ला ला ला, इसको ना थोड़ा सा, हाँ, तो दोनों साथ में कर लेना है आप लोगों को कुछ इस तरीके से। एंड इस तरीके से करने के बाद आप लोग देख सकते हो कि हमारा ये अच्छे से लग रहा है। आप लोग बोलोगे कि भाई ये तो बहुत कोने में लग रहा है, भाई कोई दिक्कत नहीं है, मैं हूं ना, सब कुछ सेट हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको सारे टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है, एक ग्रुप में कन्वर्ट कर देना है। एक ग्रुप बनाओगे, ग्रुप बनाने के बाद यहाँ पर आप लोग अपने हिसाब से इसको ऊपर नीचे आगे पीछे कहीं पे भी एडजस्ट वगैरह कर सकते हो। देखो ये हो गया हमारा। अब इसको करने के बाद इसको करने के बाद यहाँ पर आप लोगों को अपना जो टाइमिंग है वो आगे पीछे नहीं होना चाहिए। देखो अब हम क्या करेंगे, जो ग्रुप वन है उसके अंदर जाएंगे, इफेक्ट के अंदर थ्री डॉट के अंदर और कॉपी इफेक्ट कर लेंगे। ग्रुप टू के अंदर आएंगे, इफेक्ट के अंदर आएंगे, थ्री डॉट जाएंगे, इसको पेस्ट कर देंगे, जो कि होगा हमारा फेड आउट। ठीक है, हमारी दो लाइन यहाँ पे अच्छी तरीके से कंप्लीट हो चुकी है। अब हम आते हैं हमारी लास्ट लाइन के ऊपर, जो कि होगी फॉर what. ठीक है, तो वो आएगी हमारी आ, तीन, रुक जाओ, आ, वो आएगी हमारी यहीं से पीछे से ही आ जाएगी, तीन चालीस से ही आ जाएगी। तो हम यहाँ पे आ, सबसे पहले क्या करेंगे, देखो हमारे से गलती हो गई, तो हमको क्या करना पड़ेगा, इसका अंदर जाना पड़ेगा एडिट के अंदर एंड यहाँ से आ, अपना ये जो है इसको कॉपी लेयर करनी पड़ेगी। कॉपी लेयर इसलिए क्यों, क्योंकि हमने पहले इसको डुप्लीकेट लेयर करके नहीं रखा। तो ये आ गई हमारे सामने। अब हम इसके अंदर लिखेंगे फोर, ठीक है, फोर, ये हमको कैपिटल लिखना है, ठीक है, फोर। उसके बाद आपको इसके अंदर जाके इसका जो फंड है ना वो चेंज करना है। तो यहाँ पर मैं जाता हूँ इसके अंदर व्यू ऑल के अंदर एंड यहाँ पे मैं जाके लिखता हूँ अपना ये वाला जो आपको ये मिल जाएगा ब्लैक, वो बोल्ड था, ये ब्लैक है, ठीक है। उसके बाद इसका जो कलर है, जो फोर का कलर है, उसको आपको मतलब वाइट रखना है और इसका साइज तो थोड़ा सा इंक्रीज कर देना है,
कुछ इस तरीके से। एंड इसको यहीं पर रखना है थोड़ा सा। हाँ इसका जो एंड होगा वो होगा हमारा चार चार इकतालीस के ऊपर, यहाँ पर इसको कट कर देना है। इसका डुप्लीकेट कर लेना है। डुप्लीकेट लेयर करने के बाद यहाँ पर हमको लिखना है वॉट, ठीक है, वॉट लिख दिया है। कलर में जाके कलर को रेड कलर कर देना है एंड इसको यहाँ पे सेट कर देना है कुछ इस तरीके से। अब इसका आ, हमको अल मतलब क्वेश्चन मार्क भी ऐड करना है, तो वो हम ऐड कर देते हैं। यहाँ पर मैं वाइट वाला का डुप्लीकेट लेयर करता हूँ, इसको इरेज करता हूँ एंड यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगा देता हूँ। एंड उसके बाद आ, मैं क्या करता हूँ, इसको ऊपर के साइड लेता हूँ एंड इसको ना मैं सेट कर देता हूँ कुछ इस तरीके से एंड में, देखो यहाँ पे। अब फिर से हम इसको कट करेंगे। कट कहाँ से करना है आप लोगों को, देखो हमारा पहला आएगा तीन चालीस पे आएगा, ठीक है, फोर। उसके बाद थोड़ा सा कट करना पड़ेगा हमको, तो हम आते हैं तीन पचास के आसपास एंड इसको कट कर देते हैं। उसके बाद जो आ, आता है हमारा क्वेश्चन मार्क, तो क्वेश्चन मार्क को हम तीन मतलब चार सेकंड के आसपास कट कर देते हैं। उसके बाद आप लोग देख सकते हो। अब आप लोग बोलोगे कि भाई क्वेश्चन मार्क गायब हो गया, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। आप लोगों को क्या करना है, तीनों लेयर को सिलेक्ट करना है, ग्रुप कर लेना है। ग्रुप करने के बाद आपको ग्रुप पे जाना है एंड यहाँ पर आपको थोड़ा सा इसको मूव कर लेना है। उसके बाद आपके सामने ये आ गया आपका क्वेश्चन मार्क। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को लगे कि भाई ये बहुत बड़ी बड़ी साइज है, तो उसके बाद थोड़ा सा छोटा कर लेना है। आप लोग अपने हिसाब से कर सकते हो यार, क्या दिक्कत है इस ऐसी। तो देखो ये हो गया, ये हो गया। अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर ग्रुप टू के अंदर जो हमने इफेक्ट को पेस्ट किया वही वाला इफेक्ट हमको फिर से कॉपी करना पड़ेगा। एंड हमारे ग्रुप ग्रुप थ्री के अंदर आपको आ जाने के बाद इसको क्या करना है, इसके अंदर पेस्ट कर देना है। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि हमारा जो Text Animation है वो एकदम से कंप्लीट हो चुका है। बस मैं थोड़ा सा ना देखना चाहता हूँ कि ये सही से आ रहा है कि नहीं आ रहा। तो देखो ये आ, हम थोड़ा सा यहाँ पे रखेंगे और इसको ना मैं थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ कुछ इस तरीके से। और उसके बाद ये वाला जो है, चलो ये वाला तो परफेक्ट है, और ये वाला जो है ये वाला भी परफेक्ट है। थोड़ा सा मैं नीचे की साइड ले लेता हूँ एंड ये वाला भी परफेक्ट है। अब आपको क्या करना है, देखो अब आपको क्या करना है, तीनों लेयर्स को यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है, फिर से आपको एक ग्रुप में कन्वर्ट कर देना है। ग्रुप में कन्वर्ट करने के बाद यहाँ पर हमारा जो फाइनल ग्रुप है यहाँ पर आप लोगों के सामने आ चुका है। बस हमको इसके अंदर दो इफेक्ट ऐड करना है जो कि हमारा जो एनिमेशन है वो मूव करेगा, ठीक है, ऊपर नीचे थोड़ा सा हल्का सा मूव करेगा। तो वो हम कैसे करेंगे, तो उसके लिए थोड़ा सा ना मैं इसको नीचे कर लेता हूँ, क्योंकि भाई आप लोग बोलोगे कि भाई वो तो नीचे था ऊपर था, तो थोड़ा सा मैंने नीचे कर लिया एंड बाकी का जो था वो सेम टू सेम ही है।
अब हम इसके अंदर फाइनल दो इफेक्ट ऐड करते हैं। तो हम ग्रुप के ऊपर जाते हैं, इफेक्ट के अंदर जाते हैं, ऐड इफेक्ट के अंदर जाते हैं। यहाँ पर आपको सर्च सर्च पे जाना है, यहाँ पर आपको लिखना है ऑक्सीलेट करके। तो ओ एस लिखोगे तो आपके सामने आ जाएगा। सिंपल इसको ऐड करना है। ऐड करने के बाद सबसे पहले यहाँ पर आपको जो एंगल मिलेगा, एंगल को यहाँ पर आपको माइनस में 180 कर लेना है। माइनस में 180 कर लेना है, माइनस में करना है, प्लस में नहीं करना। बहुत सारे लोग प्लस में करके बैठ जाएंगे। प्लस में कर लिया एंड उसके बाद यहाँ पर आपको आना है फ्रीक्वेंसी के ऊपर। तो फ्रीक्वेंसी को यहाँ पर आपको कर लेना है 0.80 एंड उसके बाद यहाँ पर आपको जो मैग्नीट्यूड है, मैग्नीट्यूड को यहाँ पर आपको कर लेना है 15। सिंपल बैक आना है, ऐड इफेक्ट के अंदर जाना है, सर्च पे जाना है, यहाँ पर आपको लिखना है स्विंग, ठीक है। सिंपल इसको ऐड करना है। इसको ऐड करने के बाद सबसे पहले जो फ्रीक्वेंसी मिलेगी इसको यहाँ पर आपको वन पॉइंट डबल ज़ीरो कर लेनी है। एंड उसके बाद जो एंगल वन है, एंगल वन को यहाँ पर आपको माइनस में ज़ीरो पॉइंट एट कर लेना है, माइनस में ज़ीरो पॉइंट एट, ठीक है, ज़ीरो पॉइंट एट। एंगल टू जो है इसको यहाँ पर आपको प्लस के अंदर ज़ीरो पॉइंट टू कर लेना है, मतलब ज़ीरो पॉइंट एट कर लेना है, सॉरी ज़ीरो पॉइंट एट कर लिया। सिंपल बैक आना है, एक और बार बैक आना है। उसके बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि हमारा ये जो एनिमेशन है वो भी रेडी हो चुका है। यहाँ पर मैं इसको एक्सपोर्ट करके दिखा देता हूँ, वरना आप में से बहुत सारे लोग बोलेंगे निखिल भाई निखिल भाई आपने तो कुछ करके दिखाया नहीं। तो रुक जाओ ज़रा, रुक जाओ, एक्सपोर्ट हो रहा है भाई। तब तक यार लाइक कर दो वीडियो को, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर दो। कितनी बार बोलना भाई यार, क्यों नहीं कर रहे हो, लाइक कर दो भाई, हालत खराब हो जाती है आप लोगों को एक्सप्लेन करने में, पता है ये होता है। तब तक मैं थोड़ा सा और एक कट लगाता हूँ यहाँ पे। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हो कि हमारा वीडियो है वो कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पर मैं आप लोगों को Preview दिखा देता हूँ।
You? You're supposed to say thank
देखो एकदम से अच्छी तरीके से हमारा Preview निकल के आ गया है। सारे इफेक्ट्स यहाँ पे रेडी है और जितना भी मैंने यहाँ पे ऐड किया आप लोगों के सामने किया है, देखो। और एक बार मैं यहाँ पे, अ, Text Animation का दिखा देता हूँ, देख लो, देखो हो गया। उसके बाद यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं करना, यहाँ पर आपको सेव कर लेना है। जैसे ही आप सेव करोगे तो यहाँ पर आपका जो वीडियो है वो गैलरी में सेव हो जाएगा। तो यार होप करता हूँ कि आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को कर देना लाइक एंड चैनल पर को कर देना सब्सक्राइब और वीडियो को कर देना अपने दोस्तों के साथ शेयर। और कुछ समझ नहीं आया तो आप मेरे को Instagram पर मैसेज कर सकते हो, मेरे को Telegram पर मैसेज कर सकते हो, नीचे कमेंट कर सकते हो। कुछ भी पूछना है तो आप तीनों में से कोई भी जगह आओ, बात करो, सॉल्यूशन मिल जाएगा आप लोगों को। बस मैं मिलता हूँ आपको इसकी एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।